दोस्तों, हमारे यहाँ मुहावरा है कि खोदा पहाड़ निकली चुहिया। इसका मतलब आज उन लोगों को समझ में आ रहा है जिन्होंने दो तीन दिन पहले तक चढ़ चढ़ के रेलवे और Defence Stocks खरीदे हैं। स्मार्ट डिस्कशन को आगे बढ़ाने के पहले कहना जरूरी है, IRFC हो, RVNL हो या Defence Stocks हो, उन पर हम बहुत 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 बुलिश थे आज से एक डेढ़ साल पहले। जब दाम वाजिब थे तब हमने सकारात्मक व्यू साझा किया था, लेकिन ऊपरी लेवल पर जब दाम अनाप शनाप हो रहे थे, मार्केट में लालच का माहौल था, तो हमने चेतावनियां जारी की थी। बदले में हमको गालियां मिली थी, पत्थर मिले थे और कुछ नहीं मिला था श्रीमान। लेकिन आज आप सामने देख लीजिए, Budget में नील बटे सन्नाटा मिला है, कुछ भी नहीं मिला है। रेलवे स्टॉक्स में कहा जा रहा था कि 20% ज्यादा एलोकेशन मिलेगा, उसके सामने 6% एलोकेशन बढ़ाया गया है, जो कि उम्मीद के अनुसार है। मान्यवर, आप जानकर हैरान होंगे, बड़ी-बड़ी ब्रोकरेजेस ने नीचे के लेवल पर ये शेयर्स अपने क्लाइंट्स को खरीदवा दिए थे। उसके बाद, उसके बाद ही पॉजिटिव कमेंट्री चालू की जाती है अखबारों में। हालत मान्यवर इतनी दयनीय है कि साल 2026, मतलब अगले साल तक के डेवलपमेंट के लिए, अगले साल तक के लिए जो ईपीएस अर्निंग पर शेयर बढ़ने वाली है, उसके लिए शेयर अभी से चढ़ा दिए गए। परिणाम स्वरूप Budget पेश हो रहा था और रेलवे स्टॉक्स के पैर थर थर कांप रहे थे। रेलवे स्टॉक्स में एक्सीडेंट होने के लिए बिल्कुल तैयार है, कब होता है ये देखने की बात है। रही बात डिफेंस सेक्टर में, तो वहां भी श्रीमान वही हालत है, जनता के मुंह में ठूसे गए हैं ऊपरी दाम पर Defence Stocks, और इसमें किसी का दोष नहीं है, पीछे सिर्फ लालच जिम्मेदार है। अगर कोई व्यक्ति ये उम्मीद करके बैठ जाए कि अंतरिम Budget में अनाप शनाप घोषणाएं हो सकती हैं, तो श्रीमान अब क्या कहें, ये उस व्यक्ति को सीखना चाहिए कि ऐसे बजट्स में सिर्फ रेवड़ियां बांटी जाती हैं, विकास के कार्यक्रमों के लिए बड़ा निवेश होगा इस बात की संभावना कम रखना चाहिए, इतिहास गवाह है। लेकिन मान्यवर, आजकल जमाना है एक मिनट की रील्स देखने का, तो लोगों को कहाँ फुर्सत है इतिहास देखने का। वैसे हमें कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन फिर भी Budget से हम निराश हैं। लेकिन एक सेक्टर जहां पर Budget में उम्मीद की किरण जागी है वो है डिसइन्वेस्टमेंट का सेक्टर। सरकारी कंपनियों में हिस्सेदारी बेचने के मामले में भारत सरकार गंभीर है।
पिछले साल चालीस हजार करोड़ का टारगेट रखा था, उसको घटा के तीस हजार करोड़ कर दिया था। उसके सामने अगले वित्त वर्ष में डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट पचास हजार करोड़ रखा गया है। आईडीबीआई और कॉन्कोर को बेचा जा सकता है। कई सारी अड़चने आ चुकी हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर Modi सरकार चुनाव जीतती है तो इन दोनों कंपनियों का डिसइन्वेस्टमेंट हो सकता है। जब हम ये कह रहे हैं तो हमारा आपसे निवेदन है कि चढ़ चढ़ के ये दोनों स्टॉक्स मत खरीदिएगा। आगामी एक दो महीनों में आप एक मांगोगे, अनेक अवसर आपको मिलेंगे अच्छा माल सस्ते दाम पर खरीदने के लिए। इसलिए डिसइन्वेस्टमेंट थीम के हिसाब से आप आईडीबीआई और कॉन्कोर पर नजर रख सकते हैं। रही बात आपको रिकमेंडेशन चाहिए तो इसी वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन पर क्लिक करके अभी के अभी हमारे चैनल की प्रो इन्वेस्टर मेंबरशिप ले लीजिएगा, ताकि रोजाना दो बजे हमारे साथ मिलकर आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की ट्रेडिंग साथ में इन्वेस्टमेंट दोनों कर पाएं। ज्ञान देने का काम नहीं है, प्रैक्टिकल करेंगे, पैसा कमा के दिखाएंगे आपको लाइव सेशन के जरिए।